मिलो नाम की एक धूर्थ लोमडी और लियो नाम का एक राजसी शेर भूमी पर खूंते थे। फियोना के चालाग तरीकों और लियो की शाही उपस्थिती ने उन्हें एक दुर्जेय जोड़ी बना दिया। जिसका सवाना के सभी जीव सम्मान करते थे। एक दिन जब फियोना और लियो अपने अगले भूजन की तलाश में थे तो उन्हें एक असामान्य दृश्य दिखाए दिया। मिलो नाम का एक शरार्ती बंदर और डेजी नाम का एक अनाडी कधा। क्लो नाम की एक भैभीत मुर्गी और बज नाम की एक व्यस्त मधुमक्थी को मोटिमा नाम के लालची मच्छर के चंगुल से बचाने की कोशिश कर रहे थे। मोटिमा ने क्लो और बज पर अपनी नजरे गड़ा दी थी। उसे विश्वास था कि उनका खून उसे महान शक्ती और ताकत देगा। लेकिन मिलो, देजी और उनके अप्रत्याशित साथ ही अपने दोस्तों को नुकसान से बचाने के लिए द्रिर थे। लियो और फ्यूना ने आश्चरिय से देखा जब बंदर, गधा, मुर्गी और मधुमक्खी मोटिमा को मात देने और मात देने के लिए अपने अध्वितिय कौशल और प्रतिभा का उप्योग करते हुए एक साथ काम कर रहे थे। क्लोर ने अपनी तेज चोंच से मच्चर के पंखों पर चोंच मारी। जबकि बस उसके सिर के चारों और भीनभीना रहा था और अपनी लगातार हरकत से उसका ध्यान भटका रहा था। मिलो ने मोटिमा पर पके फल और मेवे फेकते हुए पेडों से छलांग लगा दी। जिससे वह रास्ता भटक गया। डेजी ने मच्चर को और अधिक प्रमित करने के लिए धूल और मलबा उच्छालते हुए जोर-जोर से रेखना शुरू कर दिया। और लियो और फ्योना अपनी गती और ताकत के साथ एक पल की सूचना पर हमला करने के लिए तयार बहरा दे रहे थे। जैसे जैसे लड़ाई बढ़ती गई, मोटिमा ने खुद को संख्या में कम और बेजोर पाया। अपने पंखों के अंतिम जटके के साथ वह पराजित और शर्मिंदा होकर दूर तक उड़ गया। बंदर, गधा, मुर्गी, मधुमक्थी, लोमणी और शेर सभी एक दूसरे की ओर मुणे। मुस्कुराय और सामुहिक रूप से राहत की सांस ली। उन्होंने एक साजह दुश्मन का सामना किया था और विजई हुए थे। अपने दोस्तों की रक्षा करने और सवाना के सद्भाव को बनाए रखने के अपने लक्षय में एक जुट हुए थे। और जैसे ही सूरज क्षितिच पर दूपने लगा, भूमी पर सुनहरी चमक बिखेरते हुए। लियो और फियुना ने एक दूसरे को नए सम्मान के साथ देखा। वे जानते थे कि सच्ची ताकत सिर्फ शारीरिक शक्ती से नहीं, बलकि दोस्ती के बंधन और जो सही है उसके लिए खड़े होने के साहस से आती है। एक साथ वे सवाना में चले गए, उनका उत्साह बढ़ गया और उनके दिल भरे हुए थे। और उस पल में उन्हें पता चला कि उन्होंने एक ऐसा बंधन बना लिया है जो जीवन भर चलेगा, एक ऐसा बंधन जो विश्वास। वफादारी और जरूरत मंद लोगों की रक्षा और देखभाल करने की साज़ा इच्छा पर बना है। कि रज दूए पूए जो जीवन भर राख़ करने की साज़ा इच्छा की साज़ा जीवन की साज़ां